Hello friends, मैं हूं Rajeev और Rajeev Techsocial पे आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के video me mai बताने जा रहा हूं जो photoshop का नेक्स्ट series है उसमें जो है वेक्टर शेप। वेक्टर शेप भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है photoshop में, जिसे आप सबको जानना चाहिए। स्टार्टिंग में जब बिगनर आप सीख सीख रहे हो तो उसे बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है जानना, क्योंकि हम कोई भी ग्राफिक्स क्रिएट करते हैं, कुछ भी बनाते हैं, कुछ भी वेक्टर शेप में देते हैं, बैकग्राउंड बनाते हैं, तो इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो हम सब आज इससे देखते हैं और इसे डिटेल्स में कैसे यूज करते हैं अपने ग्राफिक्स डिजाइन में और इसमें बनाते समय और बैनर बनाते समय इसे हम आज देखेंगे। तो अब चलते हैं अपने डेस्कटॉप पे और देखते हैं कि हम वेक्टर शेप जो है उसका यूज हम photoshop में कैसे करते हैं।
वेक्टर शेप का यूज करने के लिए हम सबको photoshop पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद हम सबको एक न्यू जो है पेज ओपन करना है। यहाँ से जो भी है आपको यहाँ से नाम कुछ भी देख सकते हो और यहाँ पे कस्टम जो भी है यहाँ पे प्रीसेट में कुछ भी जो भी पेज लेना है वो ले सकते हो, नहीं तो कस्टम हम सबको यहाँ पे जो भी विड्थ हाइट सेट करना है वो करके हम ओके कर देंगे। तो यहाँ पे एक नया पेज ओपन हो गया। अब ये पेज ओपन होने के बाद जो है यहाँ पे हम सबको वेक्टर शेप पे जानना है, इसलिए हम सब वेक्टर शेप पे जाएंगे। यहाँ पे जो ये टूल बार है, टूल बार पे आने के बाद जो है यहाँ पे ये वेक्टर शेप होता है, जो है वेक्टर शेप होता है। तो आपको यहाँ से आज हम यही सब के बारे में देखेंगे कि ये सब क्या होता है और इसका यूज हम कैसे करते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद हम सबसे पहला जो है रेक्टेंगल टूल लेते हैं। आपको रेक्टेंगल टूल लेने के बाद सिंपली यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको ये क्रिएट रेक्टेंगल आ जाएगा, जहाँ से आप विड्थ हाइट जो विड्थ है और हाइट है जो भी सेट कर सकते हो। फ्रॉम सेंटर है तो सेंटर से लेके कर सकते हो, नहीं तो फिर आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे माउस से ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद आप जो भी शेप चाहिए आप सबको वो शेप में आप मैनुअली, जिसमें आपको कोई भी प्रेस नहीं करना है तो आपको कोई भी शेप में आप कर सकते हो। यदि आपको स्क्वायर शेप में चाहिए तो आप सबको यहाँ पे शिफ्ट क्लिक करना है। शिफ्ट प्रेस करने के बाद शिफ्ट प्रेस करने के बाद आप करोगे तो सिंपली प्रोपोर्शनल में ही बढ़ेगा, स्क्वायर में आ जाएगा। तो आप इस टाइप टाइप से यूज, यदि आपको जो चारों कॉर्नर है आपको वहां पे सिम इक्वल रखना है तो आप इस तरीके से आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ से ये करने के बाद ओपन कर देते हैं और यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ से आने के बाद आप सबको यहाँ पे बहुत सारा प्रॉपर्टी दिखेगा, इसका जो भी रिलेटेड प्रॉपर्टी है जो दिखे दिख जाएगा। यहाँ से शेप है, यहाँ पे तीन है जो शेप, पाथ और पिक्सल। हम सब अभी जो भी काम करेंगे शेप में करेंगे। उसके बाद है फील, स्ट्रोक, स्ट्रोक स्ट्रोक का साइज, स्ट्रोक का शेप कैसा रखेंगे, विड्थ, हाइट, और यहाँ पे हम इसको बाद में देखेंगे कि क्या होता है। सबसे पहला जो है जो है फील पे आते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, आपको जो यहाँ पे कलर सेट जो आप यहाँ पे फोरग्राउंड में जो भी ये करोगे, यहाँ पे जो भी ये कलर में जो भी करोगे, ये फोरग्राउंड, ये बैकग्राउंड है, फोरग्राउंड है, आपको यहाँ पे जो भी कलर सेट करोगे वहाँ पे जो वही कलर में हम सबका रेक्टेंगल पाथ लेंगे वहाँ पे जो दिखेगा। उसके बाद ये कलर को हम चेंज करना चाहते हैं तो ये कलर को चेंज करने के लिए आप सबको फिल पे आ जाना है। फिल पे आने के बाद यहाँ पे बहुत सारा प्रॉपर्टी है, ये ये जो है करेंगे तो सिर्फ ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, बैकग्राउंड खत्म हो जाएगा, नो कलर है। यहाँ पे है जो कलर फिल करने के लिए, ये जो है कलर फिल होगा, इससे सॉलिड कलर है। ये है जो ग्रेडियंट है, ये जो है ग्रेडियंट का होता है। और ये जो है यहाँ पे आप सबको पैटर्न आ जाएगा, यहाँ पे है जो आपको कलर पिकर आएगा। तो सबसे पहला जो है हम ये देखते हैं, यहाँ से हम क्लिक करेंगे तो आप देखो यहाँ बैकग्राउंड जो है इसका हाइट खत्म हो गया, आपको सिर्फ एक लाइन दिख रहा है जो कि स्ट्रोक है। अभी स्ट्रोक भी नहीं है, सिंपल हाईलाइटेड लाइन है, इसमें बैक जो भी कलर नहीं हो गया। इसलिए यदि कलर नहीं चाहिए शेप में तो यहाँ से आप क्लिक कर सकते हो। उसके बाद हमको जो भी कलर सेट करना है, यहाँ से बहुत सारा कलर का पैटर्न है, ये चीज़ हम सबको जो भी कलर करेंगे रिसेंटली यूज कलर यहाँ पे आते जाएगा। तो आप सबको यहाँ पे जो भी कलर सेट करना है कर सकते हो, नहीं तो फिर यहाँ का आपको यहाँ पे एक और इसका यू जो है ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद हर एक जो भी टूल है यहाँ पे मैक्सिमम टूल में जो इस टाइप का प्रीसेट आपको दिया जाता है। तो यहाँ पे कॉपी फिल करोगे तो जो भी कॉपी किया हुआ है वो फिल हो जाएगा। लार्ज थंबनेल में देखोगे तो ऐसा हो जाएगा, जो स्मॉल लिस्ट में देखना है तो इस तरीके से हो जाएगा। आप सबको जैस लार्ज लिस्ट में जैसा आप सबको काम करते समय सुविधा हो उस तरीके से आप यहाँ पे थंबनेल बना के रख सकते हो, क्योंकि जो भी जब भी हम काम करते हैं और उस समय प्रैक्टिस में रहता है, जो हम जैसा हम यहाँ पे रखते हैं वही हम सबको लास्ट तक प्रैक्टिस में रहता है जब भी हम, जब तक हम काम करें फोटोशॉप में। तो ये सब आप सबको स्टार्टिंग में डिसाइड कर लेना है कि हम सबको कैसा सुविधा रख है जो इसको रखने में। तो ये सब जो है यहाँ से आप रीसेट स्विच, लोड स्विच यहाँ पे लोड भी कर सकते हो बहुत सारा। यहाँ पे यदि हम करेंगे तो जो इंटरनेट के द्वारा हम सब यूज जो भी हम डाउनलोड किए हैं वो यहाँ से डाल सकते हैं। उसके बाद जो है सेव स्विचेज, यहाँ से हम कुछ भी क्रिएट करके यहाँ से सेव करेंगे तो बार बार हम यूज करना चाहते हैं उसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद सेव स्विचेज, एक्सचेंज और रिप्लेस स्विचेज। अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ से सिर्फ हम सबको सेलेक्ट कलर के ही ज़्यादा रहता है, इसलिए ये कलर यूज कैसे करना है वो देखते हैं। उसके बाद जो आ गया ग्रेडियंट, तो ग्रेडियंट भी इसके पहले जो मैंने बता चुका है, इसके नेक्स्ट सीरीज में पूरा ग्रेडियंट का ही सीरीज था, उसमें मैं सब कुछ ग्रेडियंट के बारे में डिटेल से बताया। तब भी यहाँ पे हम सब देख लेते हैं कि यहाँ पे कलर जो वेक्टर शेप में हम कर, जो है ग्रेडियंट डालना हो तो वो कैसे करते हैं। इसमें सेम है जो मैंने बताया, स्मॉल थंबनेल ये सब जो है लोड ग्रेडियंट करेंगे, जो भी एक्सटर्नल ग्रेडियंट रहेगा वो हम यहाँ पे कर सकते हैं, सेव भी कर सकते हैं, रीसेट ग्रेडियंट जो भी हमको रीसेट जो फोटोशॉप में है वो आ जाएगा। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं हम सब देखते हैं। और यहाँ पे हम देखते हैं कि यदि हम ग्रेडियंट का कलर चेंज करना है तो नीचे जो होता है वो ग्रेडियंट का कलर होता है, और यहाँ पे जो होता है ऊपर जो लीनियर है मतलब अप और राइट में जो भी कलर सेट करना है वो हो जाएगा। ऊपर करेंगे तो ये कलर हो गया। यदि हम कुछ और भी ऐड करना है तो सिंपली हमको यहाँ पे जाकर ये सेंटर, ये जो दिखा रहा है सेंटर, यहाँ पे जाके हम सिंपली और ऐड कर ले, यहाँ पे नीचे जाके सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक और ग्रेडियंट ऐड हो जाएगा। जितना भी ग्रेडियंट हमको ऐड करना है यहाँ पे सिंपली हैंड आइकन पे क्लिक करते जाएंगे हम और यहाँ से जो है कलर चेंज करते जाएंगे तो आप सबको ये चेंज होते जाएगा। बहुत ही ईजी है, आपको सबको सिर्फ ध्यान रखना है कि एक, आप एक एक टूल उठाओ और एक एक टूल पे प्रैक्टिस करना शुरू करो, और बहुत ही ईजी है। तो यहाँ से हम सब ये सब चेंज कर सकते हैं और एंगल चेंज करना ये सब तो हम सब ग्रेडियंट में सीख चुके हैं, तो उसमें आपको डिटेल्स में ग्रेडियंट देखना है तो आप उसमें जो मेरा प्रीवियस सीरीज है उसमें ग्रेडियंट का जो है आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा कि सारा जो भी ये चैप्टर है उस टाइप का जो भी आप सबको करना है। तो यहाँ से ये हो गया। और इसके बाद जो ऊपर है, ऊपर जो होता है ये ओपेसिटी स्टॉप, ओपेसिटी को कम करने के लिए, तो आपको ओपेसिटी कम करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो, मतलब ट्रांसपेरेंट हो जाएगा जो भी है इसका ओपेसिटी, इसका जो कलर ब्लू था उसका ओपेसिटी हम कितना रखना चाहते हैं वो ओपेसिटी कम हो जाता है। तो ऊपर में जो है जितना भी ओपेसिटी रखना चाहते हैं उसको कम करते हैं, ट्रांसपेरेंसी कम हो जाता है। तो ये हो गया अपना का ग्रेडियंट। उसके बाद हम सब आते हैं पैटर्न पे। तो पैटर्न में भी बहुत सारा चीज होता है, जो पैटर्न आप इसमें भी उसी तरीके से है, लोड कर सकते हो डिफरेंट टाइप का पैटर्न्स, अपने खुद भी बना के पैटर्न क्रिएट कर सकते हो, जिसमें मैंने ग्रेडियंट में बताया कि आप कैसे पैटर्न बनाना बना सकते हो, उसमें मैंने उसमें मैंने बता चुका हूँ डिटेल से, तो आप वहाँ से देख सकते हो कि क्या कैसे हम पैटर्न क्रिएट करके सेव कर सकते हैं। यहाँ से भी सेम है, लोड कर सकते हो, सेव कर सकते हो, प्रीसेट कर सकते हो। यहाँ से हम जो भी पैटर्न ग्रेडियंट रख सकते हैं वो रख सकते हैं। उसके बाद जो है ये है, अब ये सबसे ये है कि आपको जो भी कलर यूज करना है आप वो कलर यूज कर सकते हो। यहाँ से आपको बहुत सारा कलर दिया जाता है, आपको जैसा भी आपको कितने भी कलर का टाइप होता है सब आप यहाँ से यूज कर सकते हो। यहाँ से वेब व्यू में होता है आपका जो सिंगल जो भी कलर सेट किया हो उसका डिफरेंट टाइप का आपका ये आ जाएगा, तो यहाँ से भी आप देख सकते हो। तो ये यहाँ से आप कोई भी कलर चेंज करना है तो यहाँ से आप यूज करके कर सकते हो। उसके बाद है हम सब आते हैं स्ट्रोक पे। स्ट्रोक में क्या होता है, अभी स्ट्रोक यहाँ पे नन है, ये जो है नो स्ट्रोक, ये जो साइन होता है वो नो स्ट्रोक होता है, मतलब यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे हम सबको स्ट्रोक डालना है तो यहाँ पे सेम है, आपको ब्लैक करना है तो ब्लैक डाल सकते हो। अब यहाँ से अब ये स्ट्रोक का साइज है, यहाँ पे जो है ये साइज होता है, यहाँ पे साइज बढ़ा सकते हो तो पता चलेगा कि स्ट्रोक का साइज क्या है। यहाँ से डिफरेंट टाइप का आप ये यूज कर सकते हो। आपको स्ट्रोक का भी साइड यहाँ से ये जो कलर है यहाँ से नो हो गया, यदि नहीं करना है तो नहीं हो सकता, यहाँ पे फिल कर सकते हो। हम सबको स्ट्रोक पे आना है, यहाँ पे कर सकते हो, नहीं स्ट्रोक रखना है तो नहीं कर सकते हो। यहाँ पे कलर डालना है तो कलर डाल सकते हो, यहाँ से जो भी कलर डालना है आप यहाँ से यूज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से आपको ये इस टाइप का ग्रेडियंट भी डाल सकते हो, जैसा भी आप सबको ये रहेगा। उसके बाद पैटर्न भी डाल सकते हो, इसमें डिफरेंट टाइप का पैटर्न डाल सकते हो। यहाँ पे प्रीसेट मैनेजर से आप डिफरेंट टाइप का पैटर्न यहाँ से लोड भी कर सकते हो। यहाँ से लोड करके आप सेव किया हुआ पैटर्न यूज कर सकते हो यहाँ से। तो इस टाइप से आपके पास जितना भी है, आप डिफरेंट टाइप का इसका कलर भी चेंज करना है तो कलर भी चेंज कर सकते हो यहाँ से। उसके बाद जो है यहाँ पे स्ट्रोक का साइज जो है यहाँ से साइज भी ये कर सकते हो। जो भी आप फोटोग्राफी का जो बनाते हो एल्बम उसमें यूज होता है इस टाइप का पैटर्न का, जो फ्रेमिंग का फ्रेम फ्रेम जब भी बनाते हैं तो इस टाइप का जितना भी अट्रैक्टिव फ्रेम जो है पैटर्न आपको नेट से डाउनलोड करना है या खुद भी क्रिएट कर सकते हो, खुद क्रिएट करके आप यहाँ से भी डाल सकते हो। लाइन कैसा रखना है, लाइन यहाँ पे डाल सकते हो, जो भी है स्ट्रोक पाथ जो भी एंगल में रखना चाहते हो। और यहाँ पे भी save delete copy stroke details है। तो इस टाइप से आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप का यूज कर सकते हो लाइन को भी। यहाँ से विड्थ हाइट का इतना रहेगा वो है, जो जितना भी हम सब शेप ले रहे हैं उसका विड्थ कितना रखना चाहते हैं यहाँ से भी मैनुअली भी कर सकते हैं, नहीं तो फिर वो वहाँ से भी कर सकते हैं। अभी फिलहाल स्ट्रोक को नन कर देते हैं और नहीं तो फिर कोई कलर ले लेते हैं तो ये रहेगा। उसके बाद हम सब आते हैं, इसके बाद जो है यहाँ पे न्यू लेयर कंबाइन शेप। तो कंबाइन शेप क्या होता है, कंबाइन शेप में होता है कि हम कोई भी यदि ऐड करना हो तो इस तरीके से कंबाइन होते जाता है। जो भी हमको यदि कितना भी हम लेते जाएंगे, यदि हम ऐड करते जाएंगे कंबाइन होते जाएगा। इस टाइप का कुछ भी मुझे बनाना हो ग्राफिक्स में तो बहुत ही ये अट्रैक्टिव होता है इस तरीके का। जैसे हम सब फ्लैट का शेप बनाते हैं उस तरीके से यूज कर सकते हैं ये इसमें, इसको बनाते समय। इसको अंडू कर लेते हैं। जो नेक्स्ट है इसके बाद जो है सब्ट्रैक्ट फ्रॉम शेप, तो ये जो है आपको जितना भी पार्ट हम करेंगे उतना सब्ट्रैक्ट कर देगा। इतना पार्ट आपको ये इससे हट गया है, मतलब आपको जो भी दिखेगा इतना कट चुका है सब्ट्रैक्ट में। उसके बाद जो है नेक्स्ट है आपको इंटरसेक्ट। इंटरसेक्ट में क्या होता है, जो भी करेंगे उतना ही ऐड रहेगा, बाकी जो है हम जितना ये किए उस, उसके बाद उतना हट गया, मतलब जो भी हम सेलेक्टेड करेंगे वो उतना ही शेप दिखेगा इंटरसेक्ट में। एक्सक्लूड ओवरलैपिंग शेप, अब एक्सक्लूड मतलब जितना भी हम ये सेलेक्ट करेंगे उसका उतना छोड़कर सारा इधर ये एक्सक्लूड हो जाएगा, मतलब जो भी सिलेक्ट किए वो इस एक्सक्लूड हो जाएगा, बाकी जो है वो रह जाएगा। तो इस टाइप का आप यूज कर सकते हो जब भी ग्राफिक्स बनाते हो तो ये सब का बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज होता है और ये अच्छे से इसको यूज कर सकते हो जो भी है।
तो ये इतना हो गया, ये जो शेप है वो, ये जो है रेक्टेंगल शेप है उसमें, उसमें इतना सारा प्रॉपर्टी है, तो इसको डिलीट करते हैं। और नेक्स्ट जो आते हैं राउंडेड शेप। तो राउंडेड शेप में क्या होता है, आपको सिंपली यहाँ पे राउंडेड में आ जाता है, जो कॉर्नर आपका है राउंडेड में आ जाता है, ये जो राउंडेड कर रहा है, बाकी सेम प्रॉपर्टी है। फील्ड स्ट्रोक जो है यहाँ से साइज का, स्ट्रोक का साइज बढ़ाना, विड्थ हाइट सब सेम है। आपको सिर्फ यहाँ पे एक और ऑप्शन दिया जाता है रेडियस का। एक्चुअली अभी रेडियस चेंज नहीं होगा, जब भी मुझे इसका यूज करना हो तो यहाँ से हमको रेडियस जब भी चेंज करना हो तो हमको नेक्स्ट जब भी शेप बनाते हैं उसके पहले हमको यहाँ पे सेट कर लेना होता है। यदि 20 रखे तो आपको देखो यहाँ राउंड कॉर्नर आ गया, यदि हम इसको और बढ़ा देते हैं 80 करते हैं तो आपको ये और राउंड कॉर्नर हो गया। तो इसका भी बहुत अच्छा यूज होता है जब भी आप ग्राफिक्स बनाते हो, जब भी आप वेब टेम्पलेट बनाते हो, यदि वेब डिजाइन के लिए आपको टेम्पलेट बनाना हो, किसी वेबसाइट बनाने के पहले हमको कैसा उसका हम टेम्पलेट बना के कैसा हमको दिखना चाहिए वेबसाइट, उसके लिए हम सब वहाँ पे बहुत यूज होता है ये सब जो शेप है रेक्टेंगल राउंडेड शेप का। तो यहाँ पे नॉर्मली हम सब यदि हम इसको जीरो कर देते हैं तो आपको रेक्टेंगल बन जाता है, तो इससे भी रेक्टेंगल भी बना सकते हैं और सिंपली उस टाइप का शेप भी यूज कर सकते हो। नॉर्मली हम सब टेन रखते हैं और इसको देख लेते हैं कि ये है, तो आप इसका भी देख सकते हो इस तरीके से इसका। उसके बाद जो है इलिप्स टूल, इलिप्स टूल भी सिंपल टूल होता है जिसमें से कि आपको किसी भी इलिप्टिकल ड्रॉ करना है तो इलिप्टिकल ड्रॉ हो जाएगा, कैसा भी इस टाइप में शेप करना है तो इस टाइप से हो जाएगा। यदि आप शिफ्ट क्लिक करके कर सकते हो तो राउंड में आ जाएगा आपको, ये जो है सर्कल बन जाएगा। सर्कल में भी इसी तरीके से आप डिफरेंट टाइप का यूज कर सकते हो, ये सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, आपको कंबाइन शेप कर सकते हो इस तरीके से। इस तरीके से ये आपको कुछ भी बनाना हो तो आप इस तरीके से देख सकते हो जो भी शेप कर सकते हो रेक्टेंगल में भी, इलिप्टिकल्स में भी। पॉलीगॉन में क्या होता है, आपको इलिप्टिकल में एक चीज ध्यान देना है कि इलिप्टिकल में ऐसे नॉर्मली हम करेंगे तो इस टाइप का शेप हो जाएगा और शिफ्ट के साथ करेंगे तो आपको प्रोपोर्शनली सर्कल भी बन जाएगा। तो आपको शिफ्ट के सर्कल बनाना है तो शिफ्ट के साथ बना सकते हो। उसके बाद जो है पॉलीगोनल टूल, पॉलीगोनल टूल क्या होता है, आपको एक चीज और ध्यान रखना है कि इसको सिलेक्ट करने के बाद डबल यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको क्रिएट विड्थ हाइट यहाँ से ही सेट करने का हो जाएगा, नंबर ऑफ साइड्स कितना रहना चाहिए, स्मूथ कॉर्नर रहना चाहिए, स्टार रहना चाहिए, यहाँ से भी हो जाएगा। नहीं तो फिर आप सिंपली यहाँ से, यहाँ से क्लिक भी करते हो इस टाइप से, उसके बाद आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। लेकिन हाँ, एक चीज और ध्यान रखना है कि पहले चेंज, पहले, सबसे पहले आपको साइड चेंज करना है, उसके बाद आपको है ये करना है। साइड बहुत ज़्यादा हो गया, यदि नॉर्मली हम 12 रखते हैं तो इस टाइप का शेप हो जाएगा, यदि हम कम करते हैं तो इस टाइप का हो जाएगा। जो भी साइड आपको करना है यहाँ से आप देखो कि यहाँ से साइड बढ़ा घटा सकते हैं, लेकिन जो भी करना है उसको क्रिएट जो, जो, जो शेप बनाने के पहले आपको करना है, उसके बाद नहीं करना है। तो इस टाइप से आप वन कॉर्नर यदि हम शिक 11 रखना चाहते हैं तो 11 हो गया, यदि हम और कम करना चाहते हैं तो 4 हो गया। तो इस तरीके से आप इसे यूज कर सकते हो जो भी शेप बनाने में, जैसे मैथमेटिकल का कोई tutorial, tutorial बनाना है, ग्राफिक्स बनाना है तो उसमें यूज होता है। लाइन का भी वैसे ही है, यदि हम सिंपली इस टाइप से खींचते हैं तो इस टाइप से लाइन हो जाता है। इसका भी प्रॉपर्टी वही है कि यहाँ से हम इसका साइज विड्थ हाइट बढ़ा, विड्थ बढ़ा सकते हैं। तो इस टाइप से इसका भी विड्थ आप बढ़ा के देख सकते हो। नॉर्मली हम सबको जो भी रहेगा, लेकिन जो भी करना है पहले करना है, उसके बाद हमको ये क्रिएट होगा, नहीं तो यहाँ से हम चाहेंगे कि अब जाके बढ़ाए तो ये नहीं बढ़ेगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। इसमें भी सेम चीज़ है जो कि आपको यदि हम शिफ्ट के साथ करेंगे तो आपको स्ट्रेट लाइन करेगा, नहीं तो फिर आपको कोई भी ये कर सकते हो, जैसे भी डायगोनल में करना है। यदि हम शिफ्ट के साथ करते हैं तो बिल्कुल स्ट्रेट होगा। कोई भी टूल यूज करने के पहले आपको शिफ्ट के साथ करोगे तो बिल्कुल स्ट्रेट और स्क्वायर अपना जो रियल शेप रहेगा वो बनेगा। उसके बाद जो है सबसे इंपॉर्टेंट टूल है custom shape tool. Custom shape tool क्या होता है? कस्टम शेप टूल में आपको कोई भी शेप बन जाता है, कैसा भी बना बनाया जो शेप है आपको ये मिल जाता है। आपको जो सारा जो है प्रॉपर्टी आपको सब सेम ही मिलेगा जो कि मैंने रेक्टेंगल में बनाया बताया था। और इसमें जो है यहाँ से आप ड्रैग करके इसे बड़ा कर सकते हो और इसमें बहुत सारा शेप है। आपको यहाँ से आने के बाद जो है बहुत सारा शेप मिलेगा। यहाँ से एनिमल का हो चाहिए तो एनिमल का मिल जाएगा। यहाँ से अपेंड करना है एनिमल का, इस टाइप से आपको एनिमल का जो चाहिए इस टाइप का मिल जाएगा, मिल जाएगा जो भी रहेगा उस टाइप का। उसके बाद आपको ये जो ये चाहिए, उसके बाद जो है इस टाइप का कोई भी शेप रहेगा तो आप सिंपली यहाँ पे बना सकते हो और इसका सिंपली कलर भी चेंज कर सकते हो यहाँ से। अभी दोनों एक साइड हो गया। यदि हमको एक अलग-अलग लेयर पे करना है तो अलग-अलग शेप अलग-अलग लेयर पे लेना पड़ेगा, नहीं तो फिर एक ही लेयर पे सारा हो जाएगा और सबका जो भी हम काम करेंगे सबका सेम हो जाएगा इस टाइप से। और आपका इसका भी कलर उसी टाइप से चेंज कर सकते हो जैसा भी आप सबको रखना है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि हम जब भी ग्राफिक्स बनाते हैं, जैसे सिंपली हम एक यहाँ से ग्राफिक्स जो भी है हम ये ले लेते हैं, यहाँ से ड्रैग करके इंपोर्ट करते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं कि हम मुझे यहाँ पे कुछ वर्ड वगैरह चाहिए। तो वर्ड के लिए हम सब क्या करेंगे, यहाँ से हम सिंपली ये वर्ड को लेते हैं और यहाँ पे हम ये बनाते हैं। अब इसका कलर थोड़ा सा हम सब इस टाइप से करते हैं और इस टाइप से यदि हमको इस टाइप से ग्राफिक्स में यूज करना है। ये तो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, लेकिन बहुत थोड़ा सा बहुत ध्यान देके करना रहता है, सब कुछ कलर मिक्स करके करना रहता है, तो आप इस टाइप से यूज कर सकते हो। जो भी बैकग्राउंड में जो कलर वगैरह डालना है उस टाइप से कि बैकग्राउंड में नहीं कुछ है बर्ड है तो हम वहाँ पे डाल सकते हैं। इस टाइप से आप सारे का यूज कर सकते हो। जिसमें जितना भी प्रॉपर्टी है सभी का प्रॉपर्टी ये सेम होता है, कुछ कुछ का आप ये यूज करके देख सकते हो। और बैकग्राउंड कैसे बनाते हैं उसमें भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है ये सब वेक्टर शेप का। तो आप इस तरीके से आप यूज कर सकते हो वेक्टर शेप का।
तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम सबने देखा कि वेक्टर शेप को हम यूज कैसे करते हैं फोटोशॉप में और ये टूल को कहाँ से हम लेते हैं और कहाँ से हम इसको ड्रॉ करते हैं वगैरह जो भी है। तो मुझे ummid hai ki ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा और फोटोशॉप में जो वेक्टर शेप है उसे आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इससे आप कुछ सीख सीखे होंगे। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड को भी शेयर करें ताकि वो भी कुछ सीख सकें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, जिससे कि और वीडियो मैं ऐसा ही बनाऊं तो आप सबके पास पहुंचता रहे। और जाते जाते थंबनेल जो आइकन है उससे भी क्लिक करें ताकि आपके पास जो अपडेट भी अपडेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आ सके, आप और कुछ सीख सको।